दोस्तों, क्या आप एक कॉइन कलेक्टर हैं? आप घर बैठे मंगवाना चाहते हैं अपने कलेक्शन के लिए रेयर वैल्यूएबल कॉइन्स और नोट, तो अभी के अभी जाके डाउनलोड करें कॉइन बाजार एप्लीकेशन को या विजिट करें Coinbazzar Website पर। ये बेस्ट प्लेटफॉर्म है नुमिस्मेटिस्ट के लिए। अगर आप चाहते हैं अपने कलेक्शन को और इम्प्रूव करना और चाहते हैं कि आपके कलेक्शन में भी रेयर, वैल्यूएबल और स्केर्स कैटेगरी के कॉइन्स और नोट अपडेट हों, तो आपको भी वेबसाइट और एप्लीकेशन पर विजिट करना चाहिए। डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे रहा हूं कॉइन बाजार एप्लीकेशन और वेबसाइट का, जाकर विजिट करें और घर बैठे मंगवाएं अपने कलेक्शन के लिए रेयर वैल्यूएबल कॉइन्स और नोट।
नमस्कार दोस्तों, मैं रवि आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube चैनल iconic India में। और दोस्तों, जैसा कि टाइटल और थंबनेल में आपने देखा है कि आज की इस वीडियो में दो रुपये उन्नीस सौ निन्यानवे के एक रेयर कॉइन के बारे में बात करने वाला हूं। दोस्तों, ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा खास और नॉलेजेबल होने वाली है। और अगर आपके पास भी दो रुपये के उन्नीस सौ निन्यानवे या सन दो हज़ार के और भी ऐसे कुछ सिक्के हैं, तो जो बात मैं वीडियो में बताने वाला हूं वो आप उनमें ज़रूर चेक करें, क्योंकि मैंने देखा है काफ़ी सारे कलेक्टर्स, डीलर्स के पास काफ़ी सारा लॉट होता है, स्टॉक होता है ऐसे दो रुपये कॉपर निकल के सिक्कों का। तो जो बात मैं बताऊंगा वो आप अपने सिक्कों में चेक करें, उनमें छांटें। अगर ऐसे सिक्के आपके वो मिल जाते हैं तो आप काफ़ी ज़्यादा लकी हो जाएंगे, क्योंकि ये सिक्के बहुत रेयर है। तो उन्नीस सौ निन्यानवे के ये जो स्क्रीन पर सिक्के देख रहे हैं आप दो रुपये के, ये कॉपर निकल के छः ग्राम वजन के सिक्के हैं। उन्नीस सौ निन्यानवे के ये सिक्के भारत की चार अलग अलग मिंट्स के अलावा लंदन मिंट में भी ढाले गए थे, Tower mint UK जिसको कहा जाता है। तो उन्नीस सौ निन्यानवे के ये सिक्के बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद, नोएडा और लंदन मिंट में ढाले गए थे, यानी कि फॉरेन मिंट से भी इस सिक्के की ढलाई की गई थी, जिसको Tower mint UK कहा जाता है। तो अब हम ये जानेंगे क्या दो रुपये उन्नीस सौ निन्यानवे के जो सिक्के हैं कॉपर निकल के, इसमें वो कौन सी रेयर वैरायटी है और कितनी कीमत उसकी मिल सकती है, मिल सकती है, या किसी ऑक्शन में अगर वो बिका है तो वो कितनी कीमत पर अब तक बिक चुका है। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने शुरू में बताया था वीडियो में, क्या छह ग्राम वजन के कॉपर निकल के सिक्के हैं, लेकिन इसमें आती है एक OMS वैरायटी, यानी कि off metal strike. जब सिक्का किसी Other Metal Strike में मिंट की तरफ से बना दिया जाता है तो वो सिक्का काफ़ी ज़्यादा खास और वैल्यूएबल हो जाता है। और वैसे भी ये तो एक Foreign Mint का सिक्का है, तो इसमें जो OMS वैरायटी देखने को मिलती है वो Tower mint UK, जो मैंने Foreign Mint का सिक्का बताया है, उसमें एक OMS वैरायटी भी देखने को मिलती है। स्क्रीन पर ये सिक्का आप देख रहे हैं, ये वही OMS वैरायटी का सिक्का है। नॉर्मली ये सिक्के कॉपर निकल के मेटल में इशू हुए थे जनरल सर्कुलेशन में, लेकिन इसमें ये जो OMS वैरायटी आती है ये देखने को मिलती है ब्रास में।
और मैं आपको ये भी बता दूं, क्या 2020 की क्लासिकल न्यूमिस्मेटिक गैलरी के ऑक्शन में यही सेम OMS coin तेरह हजार रुपये की कीमत में सोल्ड हो चुका है। आठ से दस हजार रुपये की कीमत इसकी रखी गई थी और तेरह हजार रुपये की कीमत में ऑक्शन में क्लासिकल न्यूमिस्मेटिक गैलरी के 2020 के ये ऑलरेडी बिक चुका है। अब मैं आपको एक दूसरा ऐसा प्लेटफॉर्म बताने वाला हूं जहां पर ये अट्ठारह हजार पांच सौ रुपये की कीमत में बिक चुका है। सेम सिक्का two rupees national integration year 1999 UK tower mint foreign mint का ये OMS off metal strike का सिक्का कॉइन बाजार एप्लीकेशन पर भी बिक चुका है। स्क्रीन पर जो डिटेल आप देख रहे हैं ये वही OMS सिक्का है ब्रास का, ब्रास मेटल का, जबकि नॉर्मली कॉपर निकल के सिक्के इशू हुए थे। तो अगर आपको भी ऐसा लगता है कि आपका सिक्का कुछ अलग मेटल का दिख रहा है या आपके सिक्के का वजन कम ज्यादा है, तो आप एक बार उस सिक्के को किसी एग्जीबिशन में किसी कोइन एक्सपर्ट को जरूर चेक कराएं। जैसे मैंने बताया कि कॉपर निकल के सिक्के 6 ग्राम के सर्कुलेशन में आए थे, लेकिन ये जो ब्रास का OMS सिक्का है इसका वजन है 6.85 ग्राम। OMS सिक्के की पहचान एक यही है कि वेट में फ्लक्चुएशन देखने को मिलता है। OMS सिक्के का वेट नॉर्मली सिक्के से कम ज्यादा होता है। तो OMS सिक्के की एक तो मेटल ही अलग है, मेटल अलग होगा तो सीधी सी बात है क्या नॉर्मल जो सिक्के हैं उनसे उसका वजन कम या ज्यादा होगा। जैसे मैंने आपको अभी आ, आपने एग्जीबिशन का मेरा व्लॉग देखा होगा तो उसमें मैंने 10 पैसे दिखाए थे एल्यूमिनियम के। उस 10 पैसे का वजन 2.2 ग्राम, 2.5 ग्राम इस तरह का होता है, लेकिन वो 6.5 ग्राम वजन का सिक्का था, यानी कि कॉपर निकल का वो सिक्का था। तो ऐसा काफी बार हो जाता है मिंट की तरफ से जो कोई सिक्का Other Metal Strike में, अदर मेटल में बना दिया गया है और वो सर्कुलेशन में भी देखने को मिल जाता है। तो ये तो वैसे भी फॉरेन मिंट का सिक्का है, ये Tower mint UK का सिक्का है, तो फॉरेन मिंट के होने के साथ साथ ये off metal strike भी है, तो ये सिक्का काफी ज्यादा खास हो जाता है। और जैसे मैंने बताया क्या क्लासिकल न्यूमिस्मेटिक गैलरी के ऑक्शन में तेरह हजार रुपए का भी बिक चुका है और कॉइन बाजार एप्लीकेशन पर भी ये सिक्का अट्ठारह हजार पांच सौ रुपए की कीमत में बिक चुका है। अब आप समझ सकते हैं कि कितना रेयर सिक्का है। डिटेल में समझे इस मिंट मार्क को, इस मिंट मार्क को अच्छे से समझ लें। इस पर यू बना होता है, ईयर के नीचे 1999 के नीचे देखेंगे तो U mint mark इसको कहा जाता है और ये है लंदन Tower mint UK का मिंट मार्क। तो ध्यान से देख ले इस मिंट मार्क को, ऐसे ही सिक्के आपको देखने हैं। और अगर ये सिक्के आपको मिल जाते हैं, हालांकि बहुत रेयर चांस होते हैं, बहुत मुश्किल होते हैं, रेयर सिक्का इतना आसानी से मिलता नहीं है, एक लक चांस वाली बात हो जाती है क्या भाई मिल गया आपको, आपके पास बहुत बड़ा लोट है उसमें सिक्का ढूंढने पर मिल गया तो काफ़ी अच्छी बात हो जाती है, कलेक्शन में संभाल कर रखें। और जैसे मैंने बताया अगर आपके पास काफ़ी सारे सिक्के हैं, उसमें कुछ सिक्के आपको अलग लगते हैं कि इसका मेटल अलग है, वजन ज़्यादा है, कम है, तो किसी एग्जीबिशन में जाकर किसी कोइन एक्सपर्ट को भी वो सिक्का चेक कराए कि भाई ये सिक्का कोई OMS सिक्का तो नहीं है। काफ़ी बार जैसे मैंने बताया OMS सिक्के आ जाते हैं सर्कुलेशन में और वो रेयर और ख़ास हो जाते हैं सिक्के कलेक्टर्स की नज़रों में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैंने आपको जानकारी दी 1999 के 2 rupees tower mint UK के सिक्के के बारे में, जो कि एक OMS सिक्का है और ब्रास का सिक्का है। और मैंने दो प्लेटफॉर्म भी आपको बताए जहां पर ये सिक्का ऑलरेडी बिक चुका है। तो ये एक 100% सही और सच्ची जानकारी है। ऐसी ही सच्ची जानकारी के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आगे आपको और भी ऐसी वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन मिले, अलग-अलग तरह के सिक्कों की जानकारी मिले, Republic of India, British, ancient, Mughal सिक्कों की, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अब आप कमेंट में आके ये ना बोलें कि ये सिक्का मेरे पास है, बहुत लोग ऐसा बोलने लगते हैं, लेकिन वीडियो को पहले पूरा देखें, उसके बाद ये बोले कि ये सिक्का मेरे पास है। कॉमन सिक्के होते हैं आप में से ज़्यादातर लोगों के पास, ये सिक्के नहीं होते हैं जिस सिक्के के बारे में मैं बताता हूँ, ये बहुत कम लोगों को मिलते हैं। तो आज की इस वीडियो को मैं यहीं खत्म करता हूँ। चैनल अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके उस बेल नोटिफिकेशन को जरूर दबा दें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। आज की इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।